मैं 10-15 दिनों से बहुत ज्यादा सेड़ था और बहुत ज्यादा परिसान था यार मैंने अपने आप से पूछा कि जिंदगी कैसी जीने चाहिए सच बता रहा हूँ मुझे मेरा कमरा ही जबाब देने लगा छत ने कहा हमेशा उचा सोचो पंखे ने कहा हमेशा दिमाग ठंडा रखो घड़ी ने कहा समय की कदर करो कलेंडर ने कहा वक्त के साथ चलो पर्चे ने कहा भविस के लिए बचाओ सीसे ने कहा अपने आप को देखो दिवार ने कहा किसी पे बोज मत बनो और खिड़की ने कहा किसी को गलत नजर से मत देखो और फिर मैंने बिश्तर को देखा तो बिश्तर ने कहा चुप चाप ओड़ कर सोजा ये सम्मोम आया है